कि देखे रूल्स पॉर फाइंडिंग आउट सिग्निफिकेंट फिगर्स थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं कि सिग्निफिकेंट फिगर्स किस स्थम में बात कर रहा है तो थोड़ा आप समझ भी जाएंगे इतनी समझ आप में डबला पूची कि जैसे माललो बिटा आप स् सेंटीमीटर की स्केल है पूरी है पूरी स्केल पी ठीक है ना कहां तक भी यहां तक होगी स्केल थोड़ी छोटी होगी स्केल यहां तक हो है मानले आपने यहां पर लगाई यहां से स्केल लगाई आप ठीक है ना यह पूरे स्केल के ग्रिजुएशन है जिससे भी आप मैं और अबने आपको मार्किंग और इस तरीके आपका 2.3 तू पॉइंट्स पॉइंट है तो मार्किंग ही नहीं देख रहे आप से बोला गया इसके सब्सक्रांब और यह आप को दिख रहा है आपने बिल्कुल जूम करके देखा नहीं तो आप रफली क्या बोल देंगे इसके पास में आपने जूम करके देखा तो यह सिचुएशन है ठीक है ना तो आपको यह बताए डेफिनेटली की टू पॉइंट थी के आगे कुछ नंबर लिखूंगा टू पॉइंट थी से टू पॉइंट पॉर क के बीच इस रॉड की लैंट होगी देखो यह बास समझ पा रहें के सब्सक्राइब के साथ तो आपने इस रॉड के शुरू में जहां पर स्टार्टिंग में जीरो रखा हो एसा ठीक है ना इस रॉड के फिर आपने स्केल लगाई नीचे यह है बीच में तो टू के बीच आ रही है और यहां पर तो कुई ग्रेजुएशन है नहीं आपके स्केल टू पॉइंट्री सेंटीमीटर टू पॉइंट फॉड सेंटीमीटर के बीच में कैसे निकालों स्को ठीक है ना तो आप कैसे लिखेंगे आप रफली फिर ऐसे लिख सकते हैं तू पॉइंट थी फॉर तक लिख सकते हैं थीक है न तो यह आपके दो तो बिल्कुल कॉन्फिडेंट डिजेंट है और एक आप पे तना नहीं आपका इसमें यह सब क्या कहलाते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स कहलाते हैं थीक है तो यह रिजनेवल लगता पैसे रिपोर्ट क तो आप रेंडम कह रहे हो और आप कह रहों कि अब आपने टू पॉइंट थी फॉर लिया टू पॉइंट थी फाइव के उसके भी दस दिविजन करके सब कर लिए तो यह आप रिपोर्ट आप इस से स्केल से मैजर कर रहे हो चीज और रिपोर्टिंग आप कुछ इस तरह क नंबर का कर सकते हो गलत हो जाए ना यहां से कोई आपने लैंध मारी दो लेंफ मान員 आपने 2.34 इंटु एक डूसरी लेंद निगाली आपने तू पॉइंट फाइट ठीक है ना लेंट और विट तेमालो आपकी यह आपकी विट तो इसका एरिया कैलकुलेट करो देखो कितना रहा है तू पॉइंट्री फॉर इन्टू फाइफ एड लेंद और विट आपने स्केल से मैजर करिए ठीक है आपने मेजर कर ली तो यह आरा सिक्स पॉइंट जीरो थी सेवन टू आ रहा है इस तरह यहां देखो आप पॉइंट के बार इतने सारी कैसे बता रहे हो आप तो पॉइंट के बाद के बाद की मैजर कर पारें समझतिक तो तो आप कैलकूलेटर से निगाल रह इसकी आप बिल्कुल पॉइंट जीरो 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 वन तक उसकी लिमिट हो तो आप फिर भी फिर ऐसी रिपोर्ट कर सकते थे ठीक है ना स्केल से मैजर करके लैंद और विट निकाली आपने और एरिया की रिपोर्टिंग आप ऐसे कर रहे हो तो इतना एक्कुरेट दिखा र इसका क्या होना चाहिए जो हम रूल्स पढ़ेंगे इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आपका 6.0 को रहे हो कैसे करते हो बात करेंगे थिक है इसके लिए लिए कर रहे हैं दूसरा यह रिपोर्ट कर रहे है तो आपको लगेगा यह तो बेकार है और यह इसने देखो इतना इसने गलती बताया लूट के बाट विलूट के बाट पॉइंट के बाट टूर्फ ट्ना अठ्ट नहीं था आपको एक्विरसी इतनी जाना दिका रहा रहा है तो यह थोड़े जिन दो चलता है इसा बिसनस फिर खतम हो जाथ इक है नदोगे बहुत बड़ा भिश्यों में रिडिंग में बहुती लीडिंग है यह बहुती मिसलिडिंग यह बहुती लीडिंग है यह आपका एक्जेक्ट बता रहा है आपको आपको दोग़ा देगा तो इसलिए इन नंबर सिग्रिफिकेंट फिगर्स का बहुती बड़ा कंट्रिविशन है कि रीडिंग आप कहां तक लिख रहे हो ठीक है ना यह बिल्कुल गलत है विटा अगर आप सिर्फ इसकेल से मेज़र कर रहे हो एरिया इतना बता रहे हो तो यह गलत चीव है आपको केवल रिपोर्टिंग इ आपको चाहिए तो आप हायर इंस्ट्रुमेंट पे शिफ्ट हुए हमारे पास किनी एकुरेसी नहीं है इतना प्रिसीशन नहीं है तो मैं आपको एरर से पहले एकुरेसी और प्रिसीशन के मीनिंग में बताऊं अभी जस मैंने आपको ब्रीफ इंटोड्यूस कराए कि सिग किसी नंबर में कितने सिगनिफिकेंट ठीक है और जब दो चीजहों को एड करना है तो फिर फाइनल रिजल्ट में सिगनिफिकेंट फिगर कितने रखने हैं इस दो बाते आपको सीखनी रहें रिक्वायर्मेंट क्यों पड़ेगी इसकी आगए आपको लाइफ में अगर आ कर रहें उस इंस्ट्रुमेंट की से ज्यादा तो आपका रिजल्ट नहीं होना चाहिए यहां पर केवल पॉइंट वन ऐसका ठीक है और आप ऐसे एक रखी रहो ठीक है लेकिन उस सारे सिगनिफिकेंट फिगर्स कहला ठीक है बट आपकी यह रिपोर्टिंग तो बिटा सरा इसमें नंबर ऑफ सिगनिफिकेंट फिगर्स कितने तो आपकी जो दिख रही हो सारी क्या बूली जाएंगी सिगनिफिकेंट बूली अब रिपोर्ट करने वाले ने करी गलती हो तो अलग बात है टोंनोर हैं तो जिसमें ज़्यादा इडीज tomar जाएगे इससने कैसे बताया तो उसका इक्सæ普ловест बहर देगे बता रहे हैं कि हमाने पास तीण सप्लाइर प्रते लिक्रवाइब है उसने कैसे बिजसें। और झालिए भी हमें तो नम व मतलुर हम देखें हम बता देंगे इसा सिंग्निफिकेंट फिर्थ didntrib सब्सक्राइब और तीसरा रूल है कि नंबर इस देन बन यह दोनों बहुत आसान है जैसे कि एक्जामपल ऐसा है जैसे कि मैं कहूं कि आपको इस नंबर तो इस नंबर में क्या इसमें निया दिक्कत है यह से छोटे वालों में तो इसमें तो पता यह भी सिगनिफिकेंट यह भी सिगनिफिकेंट यह थी जिए अब क्योंकि 02-001 इसमें लास में अगर 90 थे बीसमें किती भी जीटाए ठीक है ना उससे फरक नीबड़ता है यह ऐसा है देखो इसके बाद कहीं टिए हो जगा होगी सिंगर के एक इन अगर जीरो से लेड़्ट साइट के जिरो के राइट साइट जिसे नोटिए दिखक गई तो जी रोच क्या हो जैंगी सिर्निफिक एंड वुजयेंगे आप सको फिर 17 नंबर ऑफ जाओंट कल लोगे सबसेहल पहले सिगृकर्ण के ढई ए Clinton नंबर फिक वाई की लिए 10 पीट ते रहे हुआ तर्फ यह उन जीरो चाहर पाटने कंपर और इंट पॉइंट उन पॉइंट जीरो ने नम्बर अप सिंविकन पिकर्स कितने हों ए 1008 पे नंबर आफ ते पिकर्स कितने होगे है भुशी आप न कियो बतारे विटाओ मैं कहारो हूं सारी आपने पहले से नहीं पढ़ रहें गलत सरत रूली वताई से यह यह वन टो थी मोड यह चार सिंग्निफिकेंट इसके नौन जीरो तो सारी है इसमें तर भी इस लिखेंग नौन जीरो आ गया था तहीं पर खेर बहुत तहीं पर रखेंग पर ञाहिए जिरो हारा है उदर भी एक कौन जिरो हारा है तो चार सिग्निफिकेंट पिकर सोगे कुछी बताइए के डाउट है आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब नंबर तो पक्का जीरो पॉइंट से शुरू किया और अगर यहां पर एक जीरो आ रहा है टिकियाँ यहां पर एखर एक जीरो है जैसे कितने बीजी सारे जीयो कितने और इसके रर्ख ओधर नहीं होंगी जैसे कि इसमें कितने सिग्निफिकेंट इंस थ の यह के लिए आपको यह आपको इस तो नंबर और शिग्निफिक्ज कितना हो गया आपका फोर हो जाए तो दिक्कत कहां पर एक तो शुरू वाली जिरो में दिक्कत है एक लास्ट वाली जिरो में दिक्कत है तर्मिनल्स और ट्रेलिंग जिरो जिए नंबर विटाउट टेसिमल पॉइंट इसका बहुत सिंपल सा अगर ट्रेलिंग जिरो इन नंबर विदाउट डेसिमल पॉइंट आर नॉट सिंपिकेंट अगर ट्रेलिंग जिरो की एक आनी विटा कहीं पॉइंट आ रहा है तो इस सिंपिकेंट जैसे आपने लिगा वन टू थी डबल जीरो इधर कोई नहीं है तो लास्की जिए वेकार इसमें देखो लास्की बाइल की अगर ही आजाता देखोएं बंडबल जीरो ऐसे हो जाता टू इसमें किया यह दोनों क्या होती है पॉर सिगनिफिकेंट फिकर सोगाथ हुआ इस पर गैश में कौई पॉइंट ही नहीं आ रहारा है तो लाश की सारी इस में पॉइंट तो चार सिंगिपीकेंट बिस इसमें कितने सुरू की जिरो बेकार लास की काम में आ यह बहुत इंपोर्टेंट एक्जाम्पल शुरू की और लास की दोनों जीरों के बारे शुरू की जीरो बेकार हो गई क्योंकि जीरो पॉइंट के पहले कुछ आई नहीं रहा है जी जीरो कि लगा दो तो इसमें इन रूल्स का परपस वह यह वेटा कि आपको जैसे की आप क कि वन मीटर है ठीक है ना तो इस में नंबर आफ सिग्निफिकेंट फिकर्स कितने वन है और आप तो कि बढ़ जाने चाहिए सब्सक्राइब बढ़ जाने जीरों कि है इसे यूनिट चेंज करके शिग्निफिकेंट ना कर पाए कितने रहेंगे तो इसी तरह से मालो आपने निकाला तू सेंटीमीटर आपने निकाला तू सेंटीमीटर मैं तो लिकोंगा इसको तीन प्रीटर जंगे न तो कहां हो रहे हैं एक इतने सिंटीमीटर के साथ कुछ इसलिए आपके ट्रेलिंग जीरो और इनिशन जीरो आपको ध्यान रखना है त्रेलिंग जीरो और इनिशल जीरो का आपको ध्यान रखना है बाकी कोई दिक्कत नहीं है नंबर ऑफ सिग्निपिकेंड फिगर्स काउंट करने में बच्चे गलती नहीं करते हैं साइंटिफिक नोटेशन का और एक बात आती है नोट पे लिख रखा है मैंने डेफिनेटली कि इन साइंटिफिक नोटेशन पावर और एक इसमें जीरो क्ट पॉइंट आ गया है तो जस्मन क्लियर है एकदम चार सिग्निपिकेंड फिकर्स हो जाएंगे इसमें क्लियर है एक्दम कोई रिक्कार मुल्टिप्लाइग और डिवाइडिंग फैक्टर विचार नाइदर राउंडेड नॉर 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 रिप्रेजेंटिंग मेज़र्ड वैल्यूज और एक्जेक्ट मतलब इन में फाइनाइट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिकर्स प सिग्निफिकेंट फिकर्स कितने होते हैं इस तरह के फार्मूले में आ रहे हैं तो क्या होंगे आपके इन फाइनाइट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिकर्स को लिए थिए ना कैल्कुलेटेट वैल्यूज आएंगे आपके उन में आपको ध्यान बखना इसे डामीटर किसी ने निकाला ठीक है डामीटर निकल गया तू पॉइंट जीरो जीरो अगर उसका एक्यूरेसी इतनी ज् पॉइंट आ गया तो प्रेइलिंग जीरो सिग्निफिकेंट हो जाई एक ठीक है और पॉइंट आगया और इससे पहले वो नहीं है जीरो नॉन जीरो नंबर आ गया यह ठोड़ी नहीं है तो आप इस वाले को देखोंगे इसकी प्रेसिशन इसका बहुत जादा है तू पाइंट जिलो ठीक है ना इस रिडिंग पे बहुत ज़्यादा रिलाई के आसके बजाए कि कोई केवल तू रिपोर्ट कर ठीक है ना इसने बहुत ही अच्छे लीस्ट काउंट गोलते है वैसी ज्यादा बढ़ेगा इसके आपको यह दे रहा है यह बास तुम जादा ले रहा है और उसकी तो इतनी होनी नीचे समझे आप डिफरेंट समझेर है significant figures का number of significant figure जादा है तो इससे precision जादा बढ़ेगा इस तो घुकर थे और इसमें सब खूर नाजब पूच्वाइए पर इसमें इसने सब सब्सक्राइए यह वाँ पॉइंट तुज इरो में नमबर आप सिग्निफिकन फिए प्रिकर्स कितना है बॉन पॉइंट डू जिरो में नमबर आप सिंग्निफिकन फिकर्स खुशी का यह आप सब्सक्राइब पिर दो कि भूट ना पर alright प्रीड अ किटूश्य कोई इस जियोजिव में जियो जब सक्रझे से 2.00 फिरुमें जिरुम में जोप सा घाग्या ठीकिना रही ठीक Negroek विटिकेंगे जीरो निवीरो ते शुरू हो रहा है विटा वह स्नेल क्लियर है आपको वेठा तो 1.5 में कितने सिंगिपिकेंट टिकर से टेजल दिवता 1.5 नंबर ऑप सिंगिपिकेंट पिटर्स 1.50 मेंRIS 1.50 में सबसे लिक्रेंस नहीं 1.50müş तो सिनिफिकंछ और नवाले कि सारी एक एक एन ने लेस दन वन वाले नंबर्स में देखो इसमें कितने वत आयशिव कि सारी यह भी वेकार है यह बीडिया रही वेगार है यह वान्टू त्री फोर फोर सिनिफिकंछ और इसमें बताओ 0.5 30 कितने सिग्निफिकन्ट पिंगर थे 0.5 30 नंबर उप सिग्निफिकन्ट फिकर्स शुशी चित्राग जस्वंधी यह सई जा रहे हैं इस पिंकी का भी ठीक है पिंकी का भी एकड़ेक्ट पे 0.530 इसने लाँ पता हूं 0.530 नूमबर अप सिंग्निफिकेंट पिगर्ज कि यह नहीं शुरू वाली बेकार रहें शुरू वाली बन से कम जीरो बेकार रहें जीरो फाइब बताओ इस नहीं कुछ कह रहा हुड़ा इसका बता जो बढ़के इसमें तो इसके बाद तो इतने हो जाते त्री रहते बढ़ जाते यहां पर उसाओ वेरी गुट वेरी गुट सबको आगया तो ध्यान रखेंगे विटाई टीक है न सिगनिफिकेंट फिगर्स कितना आप इनकी हम क्यालकुलेशन काल नेक्स तर्ण पर सीखेंग ठीक है तो अब